Good morning all of you, respected listeners, dear listeners. शिक्षा और रोजगार, एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट इंटररिलेटेड, दोनों अंतर संबंधित हैं। भारत का बहुसंख्यक वर्ग शिक्षा की तरफ रोजगार पाने के लिए लालायित होता है, धन निवेश करता है। अभिभावक अपने बच्चों को अच्छे अच्छे संस्थानों शिक्षा दिलाने का प्रयास करते हैं और यहाँ तक कहा जाता है भारतीय अभिभावक शिक्षा पर खर्च करने के मामले में एशियन और अफ्रीकन देशों में आगे है। शिक्षा का प्रचार प्रसार किया जाए, प्रचार प्रसार हुआ भी है। 2017 में कहा जा रहा था कि भारत Ph.D HOLDERS के मामले में चौथे स्थान पर है, पर जब अखबारों में सुनने को मिलता है कि चपरासी के पद के लिए अड़तीस सौ Ph.D HOLDERS ने आवेदन किया है, भेजा है, बड़ी हैरानी कर देने वाली बात है कि उन लोगों को रोज़गार मुहैया कराने के लिए सरकार और सरकारी एजेंसियां आगे नहीं आती हैं। पीएचडी उच्चतम हाईएस्ट एकेडमिक अचीवमेंट है और उस अचीवमेंट को प्राप्त करने के बाद भी यदि एप्लीकेंट दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर है तो बेशर्मी और नालायकी से अधिक कुछ नहीं है। संस्थान खुलवाना, संस्थान खोलना, प्रचार प्रसार करना, पर जब बाद नियोजन की आए वहाँ मानक बदलना, इधर उधर की हथकंडे अपनाना। एक आईआईएम जो प्रतिष्ठित संस्थान उसके निदेशक के मामले में कहा जा रहा था कि नियम ऊंचे बनाए गए परंतु उसको नियुक्ति के लिए ढील दी गई। यदि यूजीसी अपॉइंटमेंट के लिए कोई पॉलिसी बनाती है, कम से कम रिसर्च और टीचिंग में सबसे पहले उन लोगों का हक बनता है। मैं यूजीसी से कहूँगा कि आपकी गाइडलाइन जो है वो मैंडेटरी है या डिजायरेबल है। भर्ती का पैमाना अलग अलग कॉलेजों द्वारा विज्ञप्ति जारी करना, साझा जंक्शन न होना, ये ठीक नहीं है। जॉब राइट में पहले बात की थी, कम से कम यहाँ तक तो लोगों को नियुक्ति देना प्रयास किया जाए। जॉब राइट एक न्यूनतम शैक्षिक योग्यता के मामले लागू होती है। Ph.D HOLDERS साथ साथ पद की अपेक्षा रखता है। क्लरिकल या चपरासी कैडर नियुक्त करना शिक्षा के साथ बेईमानी करना होगा, न्याय नहीं है वो। एक शोध के व्यक्ति के शोध से लाभ लिया जाए और शोधार्थी को उचित पद और पुरस्कार दिया जाए, इससे शिक्षा में और भी गति आएगी। मानव संसाधन विकास मंत्री आजकल जिसको शिक्षा मंत्रालय कहा जा रहा है, एक बार आंकड़े भी जारी किए थे भारत में कि महिलाएँ बहुत कम संख्या में पीएचडी उपाधियाँ प्राप्त कर रही हैं। उनको उपाधि प्राप्त करने के लिए उनके कार्यकाल में अनेक प्रकार से कुछ ढील दी जाएगी, वो इस उच्चतम जो पीरियड है उसको अचीव करने का बढ़ाया जाएगा। अकेला उससे काम नहीं चला। जो गर्ल्स कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ हैं आज भी जितनी हैं उनमें कम से कम उनको अपॉइंट तो किया जाए। जब आपके पास Ph.D HOLDERS उपलब्ध है तो मास्टर डिग्री होल्डर्स को ये कहते हुए पढ़वाना कि उस समय उपलब्ध नहीं था, ठीक से विज्ञप्तियाँ जारी न करना, निजी संस्थानों द्वारा पहले भी इस तरह की शिकायतें आई थी अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़े वर्गों द्वारा कि अनुदानित महाविद्यालय में हमारी जो आरक्षण नियमों की पालना ही नहीं की जा रही है, कब और किस अखबार विज्ञप्ति जारी की हमें पता नहीं लगा। तो मैं ज़्यादा आलोच्य भावना में सकारात्मक तरफ बढ़ूँगा और ये कहूँगा कि सरकार कम से कम, आज मैं ये एक बात अलग से जोड़ रहा हूँ कि Ph.D HOLDERS को तो सरकार सुनिश्चित करे, मेल हो फीमेल हो, वो भारत की शिक्षा का शिरोमार कहिए, ताज कहिए, वो उपाधि, उसको बेकदरी का शिकार बना डालना समाज और शिक्षण व्यवस्था के लिए कई प्रश्न चिन्ह खड़े कर देता है, रोजगार व्यवस्था के लिए प्रश्न चिन्ह खड़े कर देता है और शासन व्यवस्था को इस तरह की उनकी जो दर दर ठोकरी खा, खाते देखकर प्रश्न चिन्ह खड़े होते हैं। उन लोगों के क्षेत्र हैं, उनको नियोजित करने का सामर्थ्य सरकार को दिखाना चाहिए, पहल करनी चाहिए। इससे शोध को बल मिलेगा। जब उनको रोजगार मिलेगा तो जो पीछे जो लोग कतार में खड़े हैं, जो बच्चे, वो एक शोध को बल मिलेगा। शोध किसी भी देश के विकास का सूचक है, परंतु उन उपाधि धारकों को किसी तरह का रोजगार मुहैया न करवाना और इनकी उपाधि की कदर न करना सरकार का उचित सा प्रतीत नहीं होता। तो मैं भारत सरकार, राज्य सरकार और दूसरे जो जितने भी राजनीतिक दल हैं, जो इस तरह मैदान में आ रहे हैं कि भाई हम सुधार करेंगे। तो शिक्षा के नाम पर सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि सरकार उनको रोज़गार दे, रोज़गार रोज़गार है हमारे यहाँ। दूसरी चीज़ कहने की आवश्यकता ही नहीं है, उनको महत्वपूर्ण पदों पर नियोजित करें। ये बात नहीं आनी चाहिए कि Ph.D HOLDERS, मैंने पहले कहा था कि उसके बाद में आगे कोई चर्चा ही नहीं बची है। हाईएस्ट एकेडमिक अचीवमेंट, तो उन लोगों को निश्चित रूप से पद प्रदान करने का सरकार रास्ता मार्ग प्रशस्त करे, उनको नियोजित करने के लिए बिना किसी देरी के मैं मांग करता हूँ सरकारों से, अपनी राज्य सरकारों से और केंद्र सरकार से भी कि उन लोगों का विलंब देश में जो भी हैं Ph.D HOLDERS, उनको रोज़गार प्रदान करके सरकार उनको पुरस्कृत करे। धन्यवाद।